To AtoZ study point. जैसा कि देख रहे हैं आप सीटेट का एग्जाम देने के लिए आप तैयार हैं और जाने के लिए जा रहे हैं। तो दोस्तों कुछ सीटेट का मैथ क्वेश्चन को एक नज़र से देख लेते हैं, हो सकता है ऐसा ही क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिले। जैसा कि देख रहे कक्षा थ्री के एक विद्यार्थी ने छब्बीस गुना पाँच को इस प्रकार हल किया जो आपके पास दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर कार्य निम्नलिखित में से क्या दोहराना इस भ्रांति को सुधारने के लिए सबसे उपयुक्त क्या होगा, यानी किसी बच्चा ने इस तरह का हिसाब बना लिया है तो बच्चे को हम क्या सिखाएंगे, किस तरह से कहेंगे। तो एक अंक की एक अंक से गुना किया है तो एक अंक से एक अंक को गुना किया है तो ये ऑप्शन आपके लिए नहीं होगा, क्योंकि यहाँ कह रहा है क्या दोहराना इस भ्रांति को सुधारने के लिए सबसे उपयुक्त क्या होगा, यानी जिस भी चीज़ को दोहरा दिया उसको हम किस विधि से सुधारेंगे। पहाड़ों का प्रत्यास्थान ये भी नहीं करेंगे। और यहाँ पर देखें पुनर्समूह की अवधारणा, यानी इस समूह की भावना को वो समझ नहीं पा रहा है कि आखिर इसको कैसे बनाएंगे। और एक एक की संगति, एक एक की संगति से इसको कोई मतलब नहीं है। तो दोस्तों आपको बता दूं ये कैरी नहीं जान रहा है, छः पंचे तीस होता है, तीस का जीरो ये नहीं लिख पाता है और रिमाइंडर बच गया थ्री, और पाँच दूनी दस और तीन तेरह, तेरह यानी एक सौ तीस ये ग्रुप को ये कन्फर्म नहीं कर पा रहा है। तो दोस्तों आपके लिए सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी आपके लिए सही रहेगा। दोस्तों ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो क्वेश्चन यहाँ से आपको देखने को मिलेगा, एक संख्या आठ जोड़ दिया जाए तो वह दुगुनी हो जाती है, वह संख्या क्या होगी? तो ऑप्शन नंबर आठ होगा, क्योंकि वह संख्या पूछ रहा है वो कौन सी संख्या है, यदि उसको हम जोड़ देते हैं तो वो उसका डबल हो जाता है। तो ये ऑप्शन नंबर दोस्तों आपके लिए आठ होगा। ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। दोस्तों जैसा कि देख रहे हैं क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि एक मिलीमीटर बराबर होते हैं, किसके बराबर होते हैं, तो इस तरह से आपके पास ऑप्शन रहेंगे। दोस्तों आप तो सोच के घबरा जाएंगे आखिर इसको बनाएंगे कैसे, ये बहुत झमेला वाला क्वेश्चन होता है, लेकिन सीटेट का एग्जाम में दोस्तों ऐसे आपको देखने को मिलेगा। तो एक किलो एक मिलीमीटर बराबर क्या होगा, जीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर होगा। दोस्तों इसको एक नज़र से याद रखें। दूसरे क्वेश्चन की यदि हम बात करें तो यहाँ क्वेश्चन पर दिखा दिया है कि एक खाली जगह है सदैव सम बहुभुज होता है, क्या होता है, एक वर्ग। वर्ग जो होते हैं उसकी भुजा जो होती है ये बराबर होती है, जो इस तरह से दिखाई दे रहा है। अगर ये चार सेंटीमीटर होगा, ये भी आपका चार होगा, ये भी चार होगा और ये भी चार होगा, तो दोस्तों वो आपका वर्ग होगा, ना कि समद्बाहु त्रिभुज होगा। तो इस तरह से याद रखा है कि समद्बाहु त्रिभुज में दो ही भुजा बराबर होती है और तीसरी भुजा बराबर नहीं होती है। और पंचभुज की बात करें तो इस तरह से आपका क्या हो गया, ये आपका पंचभुज होता है, तो ये आपका आंसर नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर दोस्तों टू आपके लिए सही रहेगा। जैसा कि देख रहे हैं यहाँ पर क्वेश्चन क्या दिया है, त्रिभुज के सभी कोणों का योग कितना होता है, तो एक सौ अस्सी डिग्री होता है, क्योंकि ये त्रिभुज जैसे आपका बना हुआ है तो ये भी आपका कितना साठ, ये भी साठ, ये भी साठ, तो तीनों को यदि जोड़ेंगे तो कितना होगा, एक सौ अस्सी डिग्री होगा। तो ऑप्शन नंबर आपका दोस्तों थ्री आपके लिए सही रहेगा। तो हो सकता है यहाँ आपका पूछा गया त्रिभुज, तो वहाँ से आपका पूछ सकता है चतुर्भुज के चारों कोनों का योग कितना होता है या पंचभुज के पांचों कोनों का योग कितना होता है, ये भी आपसे क्वेश्चन को पूछा जा सकता है। इसको भी एक नज़र से याद रख लें। जैसे कि दोस्तों क्वेश्चन यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि ये क्वेश्चन जो देख रहे हैं को प्राप्त करने के लिए यानी पच्चीस हज़ार चार सौ चौवन को प्राप्त करने के लिए ये संख्या दी हुई है और ये संख्या के योग में से घटाना है, तो क्या घटेगा जो ये संख्या आपका प्राप्त हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन को आप जरूर से जरूर प्रैक्टिस करें। तो दोस्तों इसके लिए सही आंसर होगा option number fourth is right answer. ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में कैसा कैसा पूछा जा रहा है। निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही है, ये कह रहा है कौन सा सही है। एक अभाज्य संख्या है, एक भाज्य संख्या है, एक दोनों है, एक भाज्य और अभाज्य संख्या है, एक न तो अभाज्य है न ही भाज्य है। तो दोस्तों देखें ये क्वेश्चन आपके सीटेट एग्जाम में भी पूछे जाएंगे, जिसे एक नज़र से याद रखें। दोस्तों जैसा कि देख रहे हैं क्वेश्चन आपके पास दिखाई दे रहा है, तो इस क्वेश्चन को याद रखें आखिर इसको हम कैसे बनाएंगे। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं। जैसा कि देख रहे हैं क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2030 के अनुसार शिक्षार्थियों का आकलन को शामिल करता है। कौन सी आकलन विधि है जो शिक्षार्थियों को यहाँ आपका शामिल किया जाता है? तो संज्ञानात्मक, भावात्मक और मनोगत्यात्मक आयाम जो है इनको शामिल किया जा सकता है 2030 की राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुसार। तो ऑप्शन नंबर दो दोस्तों आपके लिए सही रहेगा। दोस्तों एक नज़र से क्वेश्चन को देख लीजिए, यहाँ पर यह क्वेश्चन दिया हुआ है कि समकोण में डिग्रियों की संख्या बताइए, तो इसका आंसर क्या होगा आप जल्दी से नोट कर लें, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। दोस्तों जैसा कि देख रहे हैं क्वेश्चन आपके पास है कि निम्नलिखित में कौन सा मॉडल शुरुआती कक्षा के शिक्षार्थियों में इकाई, दहाई, सैकड़ा के संबंध के बारे में अवधारणात्मक समझ विकसित करने के लिए सबसे कम उपयुक्त होता है। यानी कहने का मतलब ये कह रहा है कि इस छोटे से क्लास में हम बच्चे को कौन सी अवधारणा को हम प्रयोग नहीं करते हैं जिसको इकाई, दहाई और सैकड़ा को हम पढ़ा रहे हैं। तो दोस्तों देखिए दिन्स ब्लॉक्स को भी हम यूज करते हैं, गिन तारा को भी हम लोग यूज करते हैं, स्थानीय चार्ट को भी याद करते हैं, लेकिन मुद्रा को हम लोग नहीं प्रयोग करते हैं, यानी सिक्का पैसा से बच्चों को हम नहीं बताते हैं। तो ये आपका ऑप्शन नंबर दो आपके लिए सही रहेगा। दोस्तों एक नज़र से इस क्वेश्चन को भी देख लीजिए, ये क्वेश्चन भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। कहता है ब्रिज के पास अपनी पसंद की ज़मीन घेरने के लिए एक सौ मीटर का तार है, वो सबसे बड़ा ज़मीन का टुकड़ा लेना चाहता है, तो निम्नलिखित में से उसे किस माप का टुकड़ा लेनी चाहिए ताकि उसका ज़मीन का क्षेत्रफल अधिकतम हो। तो आपके पास ये चार ऑप्शन है दोस्तों, तो बता सकते हैं कि सही आंसर आपका क्या होगा। मेरे दोस्तों एक नज़र इस क्वेश्चन को जरा देख लेते हैं। साढ़े सात किलोग्राम के नमक में वन बाय बारह ग्राम किलोग्राम नमक के कितने पैकेट बनाए जा सकते हैं, ये आपसे क्वेश्चन को पूछा गया है। तो यहाँ से क्वेश्चन को देखें, ये इसका आंसर है। सही आंसर होगा नब्बे, क्योंकि जब इसको पूर्णांक तोड़ के करेंगे सात दो चौदह एक पंद्रह, कितना होगा पंद्रह बटे दो हो जाएगा। दोस्तों अब इसको यहाँ से भाग दे देंगे तो आपका आंसर सही आ जाएगा। दोस्तों जैसा कि क्वेश्चन को यहाँ पर देख रहे हैं, यामिना ने एक पासा दस बार उछाला और उसे निम्नलिखित परिणाम प्राप्त हुए। तो यहाँ आपका ये दिया हुआ है, तो इसमें से चार ऑप्शन में से सही ऑप्शन को चुनना है। तो दोस्तों बता सकते हैं कि आखिर इसका सही आंसर क्या होगा। उम्मीद है आप आंसर भी अच्छी तरह से चुन लिए होंगे। करेक्ट आंसर होगा option number two, five is right answer. जैसा कि देख रहे हैं यहाँ पर क्वेश्चन दिया है कि पार्सल का भार पचास ग्राम और उससे कम पंद्रह रुपया पार्सल का भार है। प्रत्येक अतिरिक्त पचास ग्राम के लिए सात रुपये हैं। बिना अपनी सहेली चारू को पार्सल भेजना चाहती है जो दिल्ली में है, तो पार्सल का भार तीन सौ पचास ग्राम है। तो दरों को देखकर पार्सल भेजने का सही राशि का चुनाव कीजिए, कौन सी राशि आपका होगा। तो दोस्तों इसके लिए सही आंसर होगा option number fourth is right answer. दोस्तों लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें। Thank you very much.